Brought to you by Agilis Diagnostics तारीक को ज़ाडू मार-मार के मार-मार के मार-मार के एक बाद जर्धेन से सोचना की अधर्स-पाल का वोट देने के पहले जर्धेन से सोचना हर्याना के अंदर इस बाद जो सरकार बनेगी उस सरकार का Remote Control अर्विंद केज्रिवाल के हाथ में होगा केजरिवाल के हाथ में मानते हो की नहीं मानते हो हाथ उठा के बताओ मानते हो ना मानते हो ना तो इस सभा में एक बात और कहके जा रहा हूं सब को जाकर बता देना इनको विधायक बनाने की जिम्मेदारी आपकी है आगे की जिम्मेदारी केजरिवाल देंगे इनको आगे की जिम्मेदारी केजरिवाल देंगे अगर हर्याना के अंदर सरकार बनेगी तो केजरिवाल के समर्थन से बनेगी सरकार बनेगी तो आम आदमी पाटी के समर्थन से बनेगी सरकार की चाबी अर्विंद केजरिवाल के हाथ में होगी सरकार का रिमोट कंट्रोल अर्विंद केजरिवाल का हाथ में होगा और जब केजरिवाल के हाथ में रिमोट कंट्रोल होगा केजरिवाल रिमोट कंट्रोल दबाएंगे आपके बच्चों के लिए अच्छे स्कूल लाएंगे केजरिवाल रिमोट कंट्रोल दबाएंगे आपके लिए फ्री विजली लेकर आएंगे केजरिवाल रिमोट कंट्रोल दबाएंगे आपके लिए अच्छे अस्पताल और मुफ्त दवाएं लेकर आएंगे केजरिवाल हर्याडा की तक्दीर को बदलने में आपके साथ कंधे से कंधा मिला कर काम करेंगे ये मैं आपको यकीन के साथ कहना चाहता हूँ आपको भरोसा है ना यकीन है ना अपने बेटे अपने लाल पे भरोसा है केजरिवाल पे तो उन्होंने आदर्स पाल जी को मैदान में उतारा है पिछली बार कितना वोट मिला था इनको 48,000 वोट मिला था 48,000 वोट मिला था थोड़ा सा कमी रह गई इस बार कोई कमी मत करना मुझे तो लोग कह रहे हैं कि यहां से भारती जंता पार्टी का भी सफाया है और कांग्रेस पार्टी का भी सफाया है सीधे सीधे सब मिलकर आदर्स पाल को जिता रहे हैं क्योंकि हमारा चुनाओ निसान क्या है? क्या चुनाओ निसान है हमारा? जाडू बहुत काम की चीज होती है होती है नहीं होती है घर की सफाई करनी हो तो क्या चाहिए गाउ की सफाई करनी हो तो क्या चाहिए मुहले की सफाई करनी हो तो क्या चाहिए और जगादरी की सफाई करनी हो तो क्या चाहिए और हर्याना की सफाई करनी हो तो क्या चाहिए और देश की गंदगी साफ करनी हो तो क्या चाहिए और किसी के दिमाग पे भूत सवार हो जाए तो भूत उतारने के लिए क्या चाहिए भूत उतारने के लिए क्या चाहिए भूत उतारने के लिए तो कांग्रेस वाले केंडिडेट के दिमाग पर और बीजेपी वाले केंडिडेट के दिमाग पर सत्ता का जो भूत सवार है पांस तारीक को जाडू मार मार के मार मार के मार मार के भूत उतारोगे कि नहीं उतारोगे बताओ क्योंकि लोग तंत्र में इलाज तो आप ही करते हो आप जिसको चाते हो वो बिधायक बनता है आप जिसको चाते हो वो सांसत बनता है आप जिसको चाते है वो मंत्री बनता है आप जिसको चाते है वो मुख्य मंत्री बनता है आप जिसको चाहते है वो प्रधान मंत्री बनता है अरे केजरिवाल केजरिवाल जब पहली बार उन्होंने पाटी बनाई थी तो उनके उपर लोग हसते थे कहते थे इनकी जमानते जब्त हो जाएंगी तीन बार की मुक्खे मंत्री सीला दिक्षित को दिल्ली के अंदर हराने का काम अर्विंद केजरिवाल ने किया ये लोग तंत्र में आपकी ताकत राखी बिल्लान को जिताने का काम आपके वोट की ताकत ने किया प्रकास जारवल को जिताने का काम संजी उजहा को जिताने का काम ऐसे ऐसे नौजवानों को दिल्ली की जंता ने जिताया जिनके पास एक रुपए जेब में नहीं होते थे लोगों ने चंदा भी दिया, वोट भी दिया, नोट भी दिया, वोट भी दिया और दिल्ली की विधान सबा में पहुँचाने का काम किया यही जुनून यही जज़बा आज आदर्सपाल के लिए दिख रहा है जा जाओ जिस से पूछो नजवानों से बात करो बुजर्गों से बात करो माता और बेहनों से बात करो तो लोग कहते हैं आदर्सपाल ने हमारी बहुत सेवा की है इस बार सूच समेत ब्याद समेत उनका करजा उतारेंगे वोट दे कर अपने घर वालों का भगल वालों का कर दो